आपने इस साल लीव लेकर ट्रैवल किया कि नहीं किया? नहीं नहीं, मैं कोई ट्रैवल व्लॉग नहीं बना रहा हूं, लेकिन मैं आज बात करने जा रहा हूं Leave Travel Allowance यानी कि LTA की। नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal, certified financial planner, और LTA या Leave Travel Allowance एक सैलरीड एम्प्लॉय के कंपनसेशन का बहुत ही कॉमन एलिमेंट है और ये कॉमन इसके लिए है क्योंकि इससे tax बेनिफिट जुड़ा हुआ है। Leave Travel Allowance जैसा कि नाम से पता चलता है, यानी कि कोई एम्प्लॉय यदि लीव लेकर ट्रैवल करता है तो उस पर जो खर्च होता है उस खर्च पर कुछ tax में छूट मिलती है। तो एम्प्लॉय चाहे अकेले घूमने जाए या फिर फैमिली के साथ, और फैमिली की डेफिनेशन यहां पर यह है कि स्पाउस, चिल्ड्रन, पेरेंट्स और डिपेंडेंट ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। अच्छा, सुनने में तो ऐसा लगता है कि Travel Allowance मतलब कि आप घूमने गए तो जो भी खर्चा हुआ उस पूरे पर आपको tax में छूट मिलेगी, लेकिन ऐसा है नहीं। यहां पर सिर्फ आपका जो फेयर है वही इसमें इंक्लूड होगा। होटल के एक्सपेंसेस, चाहे वो खाने का एक्सपेंस हो या फिर रूम रेंट हो, इस तरह के खर्च इसमें शामिल नहीं होंगे। साथ ही ये भी जानना जरूरी है कि LTA का बेनिफिट तभी मिलता है जब आप विद इन इंडिया कहीं ट्रैवल करते हैं। आप यदि फॉरेन डेस्टिनेशन पर जाना चाहें घूमने के लिए तो फिर आपको यहाँ पर कोई tax बेनिफिट नहीं मिलेगा। और घूमने के लिए आप ट्रेन या प्लेन से जा सकते हैं, तो यहाँ पर इकोनॉमी क्लास एयरफेयर या फिर AC first class shortest route जो होगा उससे आप ट्रेवल करें तो आपका जो खर्च होगा वो tax एग्जेम्प्ट होगा। यदि आप किसी ऐसी जगह पर ट्रेवल कर रहे हैं जहां पर ट्रेन या फिर प्लेन की सुविधा नहीं है तो उस केस में पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जर्नी की जा सकती है और डिलक्स फेयर जो है वो आप क्लेम कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक उदाहरण देकर ये समझाता हूं कि यदि आपको मान लीजिए सैलरी में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ LTA मिलता है और आप कहीं ट्रैवल करते हैं जहां पर आपका जो एयर फेयर है वो सेवेंटी थाउजेंड होता है, तो इस केस में क्योंकि लोअर ऑफ टू फिफ्टी थाउजेंड है, दोनों में से जो कम है फिफ्टी थाउजेंड है, तो आपको मैक्सिमम tax exemption जो मिलेगा फिफ्टी थाउजेंड पर ही मिलेगा, ना कि सेवेंटी थाउजेंड पर। दूसरा एग्जाम्पल ये हो सकता है कि आपका LTA फिफ्टी थाउजेंड है लेकिन आपका जो फेयर है वो थर्टी थाउजेंड है। अब दोनों में से जो कम है वो है थर्टी थाउजेंड, तो आपको tax exemption सिर्फ थर्टी थाउजेंड पर ही मिलेगा, ना कि फिफ्टी थाउजेंड पर। अब ये बता दूं आपको कि LTA मिलता कब है। ये twice in the block of four years, यानी कि चार साल का ब्लॉक, और ये कैलेंडर ईयर्स होते हैं ना कि फाइनेंशियल ईयर। जो करंट ब्लॉक है ये 2022 से 2025 तक है। तो इस चार साल के ब्लॉक में आप दो बार घूमने जा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे इसका मतलब ये नहीं है कि एक कैलेंडर ईयर में आप दो बार जा सकते हैं, यानी कि चार साल में दो बार अलाउड है, लेकिन एक साल में दो बार नहीं जा सकते। और साथ ही ये भी जानना जरूरी है कि यदि किसी ब्लॉक ऑफ फोर इयर्स में आप अपना LTA क्लेम नहीं करते तो आप इसे कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर यदि 18 टू 21 का जो ब्लॉक था उसमें आपने LTA क्लेम नहीं किया, या फिर आप एलिजिबल थे दो बार ट्रेवल करने के लिए और आपने एक ही बार किया, तो आपका जो अनक्लेम्ड LTA है उसे आप first year of the block of 22 to 25 में क्लेम कर सकते हैं, यानी कि कैलेंडर ईयर 2022 में क्लेम कर सकते हैं। तो यदि ऐसा हुआ हो कि 18 टू 21 वाले ब्लॉक का LTA आपने कैरी फॉरवर्ड किया है तो इस ब्लॉक में आप तीन बार LTA क्लेम कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि जो कैरी फॉरवर्ड हुआ है वो आपको कैलेंडर ईयर 2022 में ही क्लेम करना होगा, और इस ब्लॉक के जो दो क्लेम हैं वो आप 2025 तक कभी भी कर सकते हैं। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि एम्प्लॉयर आपसे कोई भी टिकट का प्रूफ ना मांगे और आपकी सैलरी में जो LTA का पार्ट है उसे tax एग्जेम्प्ट कर दे, उस पर कोई tax कैलकुलेट ना करे, लेकिन फिर भी आप टिकट हमेशा अपने साथ जरूर रखिए, क्योंकि यदि किसी केस में स्क्रूटनी होती है और उस केस में आपको टिकट प्रोड्यूस करने की ज़रूरत पड़ जाती है, तब उस वक्त ये टिकट आपके काम आएंगे। तो यदि आप सैलरीड एम्प्लॉय हैं और आपको LTA का बेनिफिट मिलता है तो आप कहीं ट्रैवल करके आइए ताकि आपके LTA पर आपको कोई tax ना चुकाना पड़े। तो मुझे उम्मीद है ये जानकारी जो मैंने आपके साथ शेयर की वो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। साथ ही LTA से जुड़ा हुआ आपका कोई सवाल हो या फिर किसी भी तरह का पर्सनल फाइनेंस से जुड़ा हुआ सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। थैंक यू. जय हिंद।